नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का अमारे यूट्यूब चैनल आलोग फिटनेस आइडियास में दोस्तों आज के वीडियो में आप लोगों को बताने वालों कि किस तरीके से आप अपने इंप्लांटेशन को सक्सेस्फूल बना सकते हैं और जिन लोगों को नहीं पता है कि इंप्लांटेशन क्या होता है तो उनकी जानकारी के लिए बतादू कि जब एक फर्टिलाइज हो जाता है तो फर्टिलाइज होने के बाद बच्चे तानी की दीवार यानि की एंडोमीट्रियम से चिपक जाता है और पूरे 9 महीने तक वहीं पे बढ़ता है ये जो प्रोसेस होता है इसको इंप्लांटेशन का आ जाता है और अगर इंप्लांटेशन फेल हो जाता है तो प्रेगनेंसी खराब हो जाती है और period मिस होने के कुछ दिन बाद ही bleeding शुरू हो जाती है अक्सर महिलाओं की शिकायत रहती है कि period तो मिस होते हैं pregnancy की symptoms भी दिखते हैं लेकिन 2-4-10 दिन बाद ही bleeding शुरू हो जाती है तो इसका मतलब यह है कि उनको pregnancy तो conceive हो रही है लेकिन वो successful नहीं हो पा रही है लाइक करते हैं क्योंकि बाद में अब लाइक करना भूल जाते हैं लाइक करने के साथ सारी से facebook पर whatsapp पर share भी करें ताकि जाना ज्यादा लोगों तक वीडियो पहचें उनको जान करी मिले फायदा मिले तो चली शुरू करते हैं दोस्तों जब pregnancy conceive होती है तो उसको आखे continue रखने के लिए successful बनाने के लिए body में जरूरत होती है progesterone hormone की और जिस महिला के शरीर में progesterone hormone की कमी होती है उसका implantation fail हो जाता है यानि कि उसकी pregnancy खराब हो जाती है आप मेंसे बहुत सारी महिलाएं ऐसी भी होंगी जो डॉक्टर से treatment करवा रही होंगी और उन्होंने देखा भी होगा कि evolution के बाद डॉक्टर उन्हें एक tablet देते हैं progesterone की और वो tablet उनको खाने के लिए बोलते हैं कि उनके शरीर में progesterone की मातर सही तरीके से बनी रहें और उनकी pregnancy जो है successful हो सके लेकिन अक्सर यह होता है कि tablet हर किसी को सूट नहीं करती है और यहाँ पर आप लोगों को एक चीज यह बताना चाहूँगा कि जो चीज आप naturally अपनी body को देंगे वो ज़्यादा फायदा करेगी अगर आप artificially tablet की रूप में injection की रूप में इसको देंगे तो वो इतना फायदा नहीं करेगी और आपको तो उसके side fact भी हो सकते हैं pregnancy को success भी बनाने के लिए दोस्तों बहुत जरूरी है कि आपके शरीर में vitamin C सही मातरा में हो क्योंकि vitamin C progesterone के level को बनाये रखता है और आपके daily diet में कम से कम 750 mg vitamin C जरूर होना चाहिए vitamin C के लिए आप खटी चीज़े इस्तेमाल कर सकते हैं अपनी diet में जैसे के नेबू, आवला, संत्रा, मौस्मी इस तरीके की चीज़ों को आप अपनी diet में जरूर शामिल कीजिए और इससे vitamin C आपकी body में सही मातरा में बना रहता है दूसरी चीज़े दोस्तो vitamin B6 और ये progesterone को balance करता है दोस्तो शरीर में vitamin B6 परयाप मातरा में होना बहुत ज़्यादा जरूरी है क्योंकि estrogen को तोड़ने में liver की help करता है या फिर आप ये कह सकते हैं कि estrogen को control करता है जो कि बहुत ज़्यादा जरूरी है अगर शरीर में estrogen बढ़ जाए तो progesterone की मातरा धीरे धीरे अपने आपी कम होने लग जाती है और इसी की वज़े से pregnancy conceive नहीं हो पाती है या फिर कई महिलाओं को अगर pregnancy conceive हो भी जाती है तो बाद में उखराब हो जाती है जैसे कि मैंने शुरुआत में आप लोगों को बताया कि periods तो मिस होते हैं लेकिन 2-4 ज़स दिन बाद जो है periods आ जाते हैं तो यहाँ पे मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा कि अगर आप चाते है विटामिन B6 की कमी आपके शरीर में ना हो तीसरी सबसे खास चीज है दोस्तो जिन्क और शरीर में हॉर्मों के लेवल को सही बनाने के लिए जिन्क का सही मातरा में होना बहुत ज़रा ज़रूरी होता है दोस्तो यह जो जिन्क होता है यह आपके pituitary gland के follicle stimulate करने वाले हॉर्मों को signal देता है जिससे की ovary को progesterone hormone बनाने में काफी ज़्यादा मदद मिलती है इसलिए जिन्क वाले foods को आपको अपनी diet में जरूर शामिल करना चाहिए जैसे की meat, अंडा, कद्दू या फिर कद्दू के बीच, oyster जिसे हिंदी में घोंगा भी कहते हैं आप ये भी ले सकते हैं, तरबूज ले सकते हैं, इस तरीके की बहुत सारी चीज़े हैं जिसमें जिन्क बरपूर मातरा में पाया जाता है और इसके लावा गूगल पे भी आप सर्च कर सकते हैं कि जिंक कौन-कौन से चीज़ों में पाया जाता है उन चीज़ों को आप अपने डाइट में शामिल कर सकते हैं इसके लावा दर तो प्रेगनिंसी को सक्सेसफफुल बनाने के लिए जरूरी है कि आपकी बॉडि में मैगनीशेम का लेवल हमें साब बना रहे हैं अगर आपकी body of magnesium सही मातरा में बना रहेगा तो ये हमेशा progesterone को maintain करके रखेगा जिससे कि आपके implantation को successful होने में कोई problem नहीं आएगी तो यहाँ पे आप लोगों कोई जानना जरूरी है कि क्या क्या चीज़े आपको खानी चाहिए जिससे कि आपकी body में magnesium का लेवल सही तरीके से बना रहे हैं इसके लिए आपको अपनी diet में seafood जरूर लेना चाहिए साथी साथ आप nuts ले सकते हैं Seeds ले सकते हैं आप umi rice coop ले सकते हैं और rájma ले सकते हैं लोबिया ले सकते हैं इस तरीकays कि डाले आपको ऐपनी diet में जरूर शामिए चाहिए तो इन सब चीजों से आप अपनी बॉड़ी में मैगनीशम को पूरा कर सकते हैं तो आज के वीडियो में इतना ही उमीद है दोस्तों आप लोगों को जानकारी पसंद आई होगी वीडियो को लाइक कर दीजिए साथी साथी से शेयर भी कीजिए चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए मिलते हैं अगले वीडियो में तन्यवाद